नमस्कार दोस्तों, मैं miscellaneous master फिर से हाजिर हूँ अपने एक नए वीडियो के साथ। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं रूल 38 online अप्लाई का अभी अब जो भी एप्लीकेशन होगा वो सबको online अप्लाई करना होगा। अभी तक जो प्रोसेस था वो ऑफलाइन था, तो उसमें अलग अलग सर्कल से क्या चल रहा है पता नहीं चल पाता था। लेकिन अभी एक नए ऑर्डर के अकॉर्डिंग बोल दिया गया है कि सब लोगों को रूल 38 जिनको भी ट्रांसफ़र चाहिए वो online अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए आपको लॉगिन डिटेल्स कैसे क्या क्रिएट करना है, कैसे अप्लाई होगा, वो सारे मैं वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप ध्यान से देखें। और वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग अलग अलग डाउट्स उनके होंगे और पूछेंगे, तो इसलिए मैं सब डाउट्स भी क्लियर करते चलूँगा। सबसे पहले आप वेबसाइट एक बार देख लें, A double P S dot C E P T dot G O V dot in oblique rule thirty eight request oblique log in dot A S P S A S P X. इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, जहां से आप खोलेंगे। जब उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो सीधा आपको ये पेज खुलेगा, ये फर्स्ट पेज है, इंटरफेस ऐसे आपको आएगा। इसके बाद इसमें पूछा जा रहा है एम्प्लॉई आईडी, पासवर्ड और ओटीपी। तो एम्प्लॉई आईडी जो आपका सैप का आईडी होता है, मोस्टली 101 या 102 से सबके आईडी होते हैं वो शुरू होंगे, या 100 से भी हो सकता है कुछ सर्कल के। तो वो आपको यहाँ पे एम्प्लॉई आईडी आपके डालना है, आपके जो भी एम्प्लॉई आईडी होंगे वो यहाँ पे आप डालेंगे जब। और उसके बाद पासवर्ड, अभी जो जो लोग फर्स्ट टाइम आईडी जब बनाएगा तो उनके पास तो पासवर्ड कुछ है नहीं, जो आपका सैप का पासवर्ड है वो यहाँ पे नहीं चलेगा। तो यहाँ पे पासवर्ड आपको सिंपली डालना है। फर्स्ट टाइम जो भी लॉगिन कर रहा है अकाउंट बनाने के लिए तो वो यहाँ पे पासवर्ड डालेगा D O P one two three और स्टार, सब चीज़ स्मॉल में हो रहा है। डी ओ पी मैं एक बार फिर से बोल दे रहा हूँ, पासवर्ड क्या होगा, D O P, department of post जो होता है उसका इनिशियल डी ओ और पी ये होगा। उसके बाद वन टू थ्री और स्टार। यहाँ पे पासवर्ड जो होगा small D O P one two three और स्टार, ये पासवर्ड यहाँ पे डालना है। बाकी आपका यहाँ पे जो भी आईडी है उसके अकॉर्डिंग आपको आईडी यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जब आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको मोबाइल लिंक करने का ऑप्शन आ जाएगा। मैं आपको भी दिखा दे रहा हूँ एक बार। जब आपका मोबाइल लिंक हो जाएगा और पासवर्ड भी चेंज कर लेंगे, जैसे कि मैंने सबसे पहले बताया कि आपको यहाँ पे अपना जो सैप आईडी होता है वो डालना है और पासवर्ड में इनिशियल टाइम पे सबसे फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन कर रहे हैं D O P one two three star डालना है। उसके बाद ओ टी पी करना है। ओ टी पी भी जब आप क्लिक करेंगे तो आपको मोबाइल नंबर ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो जो आप मोबाइल लिंक करना चाहते हैं वो कोई एक मोबाइल नंबर डालेंगे, उस मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आएगा और फिर ओ टी पी वेरीफाई करने के बाद आपको पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद जब आप पासवर्ड चेंज कर लेंगे तो फिर से आपको यही पेज खुल जाएगा। यहाँ पर फिर से आपको अपना एम्प्लॉई आईडी डालना है और जो आपने चेंज पासवर्ड किया वो पासवर्ड डालना है और फिर उसके बाद ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जो आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर किया है उस पर ओटीपी आ जाएगा और ओटीपी डालने के बाद आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद कैसा दिखेगा वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसा पेज दिखता है लॉगिन जब आप करते हैं।
उसके बाद जब आप लॉगिन और पासवर्ड अपना क्रिएट करके डाल के आओगे तो आपको ये पेज खुल जाएगा ऐसा। यहाँ पे आपका लॉगिन आईडी दिखाएगा, यहाँ भी आपका एम्प्लॉई आईडी होगा। अगर उसके बाद भी आपको पासवर्ड चेंज करना है तो ये आगे बढ़ना है, अदरवाइज आपको रहने देना है। अगर बाई चांस आप पिछला जो पासवर्ड है वो भी चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर पुराना जो करंट पासवर्ड है वो डालना है, फिर यहाँ न्यू पासवर्ड डाल के वेरीफाई करने से फिर से पासवर्ड चेंज होगा। तो ये चेंज पासवर्ड का ऐसे आएगा, लेकिन लेफ्ट साइड में जो आपको दिख रहा है request form, acceptance form, request status, change password, log out, इस ये आपको यूज करना है। जैसे कि आप फ्रेश अप्लाई कर रहे हैं, जो लोग रूल 38 अप्लाई करना चाहता है तो जब आप रिक्वेस्ट फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म फिलअप करना होगा जिसमें आपका बेसिक डिटेल्स आएगा। उसके बाद आपको जो कहाँ ट्रांसफ़र लेना है, इंटर सर्कल, इंटर सर्कल, वो सारे चूज करने को वहाँ से ऑप्शन आ जाएगा। वो मैं अभी दिखा दे रहा हूँ आपको। जब आप रिक्वेस्ट फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जैसे ही आप रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो ये पेज पेज खुल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म, इसमें फिर से आपका सारा बेसिक डिटेल्स पहले ऊपर में शो करेगा ऑटोमेटिक। यहाँ पे आपका नाम आएगा, डेट ऑफ बर्थ आएगा, पोस्ट ग्रुप सी है, ग्रुप बी है, मोबाइल नंबर आएगा, जो आप मोबाइल नंबर लिंक करेंगे वो आएगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आएगा। स्टार्टिंग में जैसे मैंने बताया था कि मोबाइल नंबर आपसे पूछा जाएगा, जिस सर्कल में अभी आप कहाँ काम कर रहे हो वो सर्कल ऑटोमेटिक यहाँ पे आएगा, कौन सा डिवीज़न है वो भी आएगा, आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग आएगा, कैडर क्या है, P A S A, P A N C U, अलग अलग करके जो भी कैडर होगा वो कैडर आएगा। यहाँ पे डेजिग्नेशन जो अभी है, डिटेल्स ऑफ प्रेजेंट वर्किंग, ये तो आपका हुआ जब आपने ज्वाइन किया तब। अगर किसी ने एम टी ए ज्वाइन करके प्रमोट प्रमोशन हुआ है या कोई और पोस्ट पे था प्रमोशन हुआ है तो वो यहाँ पे डिटेल्स आएगा जो आप प्रेजेंट पोस्ट पे है, कहाँ पे काम कर रहे हैं, वो सारा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि अप्लाई ग्राउंड, मतलब आप किस ग्राउंड पे अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिख रहा है, जैसे कि P W D, compensate ground, illness और जनरल। तो अगर आपको ये तीनों में से पी डब्ल्यू डी या कंपनसेट या इलनेस वाला कुछ कैटेगरी है तो चूज करना है, बाकी सारे कैटेगरी के लिए जनरल करना है। स्पाउस कैटेगरी के लिए बहुत लोग पूछता है कि स्पाउस में कुछ बेनिफिट मिलेगा क्या, तो अभी स्पाउस केस को कोई बेनिफिट एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा, उनको जनरल की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो अगर आपका स्पाउस का भी कैटेगरी है, ग्राउंड्स है, तो तब भी आपको जनरल ही चूज करना है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट और कोई इलनेस है, वो भी इलनेस मीन्स टर्मिनल इलनेस या कंपनसेट ग्राउंड है, तो ये तीन कैटेगरी को ही प्रायोरिटी मिल रही है, बाकी सब लोग जनरल की तरह ट्रीट होंगे। तो ये हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से चूज करना है types of rule rule thirty eight, आप क्या ले रहे हैं, इंट्रा सर्कल है कि इंटर सर्कल है, ऐसे करके यहाँ पे दोनों में से कोई एक चूज कर लेना है। उसके बाद आपका प्रेफरेंस है, डिवीजन का प्रेफरेंस के लिए, जैसा कि पहले जो नोटिफिकेशन आया था उसमें बोला गया था कि आपको टेन मैक्सिमम टेन का ऑप्शन मिलेगा, तो आप मैक्सिमम टेन डाल सकते हैं, एक दो तीन जितने आप चॉइस डालना चाहते हैं उतना आप इसमें से यहाँ से आपको जब ये सर्कल, इंट्रा सर्कल और इंटर सर्कल, उसके बाद यहाँ पे क्या ग्राउंड है वो चूज कर लेंगे, तो उसके बाद यहाँ पे आपको शो करने लगेगा। यहाँ पे जैसे अप्लाई सर्कल जो ऑप्शन है, सर्कल जब चूज कर लेंगे तो उस सर्कल का जो भी डिवीजन है यहाँ पे ऑटोमेटिक शो करना शुरू हो जाएगा। तो सारे सर जो भी डिवीजन आप चूज करना चाहते हैं यहाँ पे डाल देंगे। देखते हैं आगे सबमिट का क्या होता है।
जब यहाँ पे आप इंटर सर्कल, उसके बाद सर्कल यहाँ पर चूज कर लेंगे कि कौन सा सर्कल जाना चाह रहे हैं। उसके बाद आपके पास दस ऑप्शन रहेगा कि दस डिवीज़न कोई भी आप डाल सकते हैं उस सर्कल से जो भी रिलेटेड डिवीज़न है। ये मैक्सिमम टेन का ऑप्शन है, आप चाहे तो एक भी डाल सकते हैं, एक से ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो ऑप्शन होगा वो टेन तक होगा। उसके बाद दस या एक से ज़्यादा डिवीज़न चूज करने के बाद आपको सबमिट सिर्फ कर देना है, तो आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। और ये सर्वर सर्वर जो है, इस सर्वर से पूरे ऑल इंडिया से जितने लोग भी अप्लाई करेंगे उन सबका रिक्वेस्ट यहाँ पे शो होगा। तो इसमें ट्रांसपेरेंसी भी आएगी और काम भी जल्दी होगा। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि जनवरी का ही बहुत सारे सर्कल है जो लिस्ट अभी तक पब्लिश नहीं की है। ये जो चेंज किया गया है, जो ऑर्डर आया था उसमें क्लियरली बोला गया है कि मई तक जितने लोगों ने ट्रांसफ़र अप्लाई किया, चाहे सब सर्कल के, उन सब के सर जो लोग ऑफलाइन अभी तक अप्लाई कर चुके हैं ऑलरेडी जनवरी फरवरी या उससे पहले भी जो लोग अप्लाई किए हैं, उनके भी नाम को जो सेंट्रल सर्वर होगा उसमें अपडेट करना है। सब सर्कल को बोल दिया गया है, सारे सर्कल वैसे अपडेट करेंगे ताकि ये भी पता चल सके कि कहाँ से कितने कैंडिडेट आने वाले हैं, जाने वाले हैं, तो वो भी अच्छा होगा। तो यहाँ पे आप एक बार जब सबमिट कर देंगे तो उसके बाद अपना एक्सेप्टेंस फॉर्म, रिक्वेस्ट स्टेटस, ये सब यहाँ से आप चेक कर सकते हैं जब भी लॉगिन करेंगे। तो ये पूरा डिटेल्स है। जो लोग अब फ्रेश एप्लीकेशन, जो लोग ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है उनको ये करने की ज़रूरत नहीं है, उनका जो पहले का एप्लीकेशन है उसको ही ट्रीट किया जाएगा, कंसीडर किया जाएगा जो लोग पहले से अप्लाई किए हुए हैं। लेकिन अगर कोई फ्यूचर में, मतलब एक जून के बाद जो लोग भी अप्लाई करना चाह रहा है उनको इस प्रोसेस से ही अब जाना पड़ेगा। मई तक जिन्होंने अप्लाई किया है उनका ठीक है, मई के बाद जो भी एप्लीकेशन होगा रूल थर्टी एट उनको online ऐसे अप्लाई करना होगा। जैसे कि मैंने सबसे पहले अकाउंट उनको बनाना होगा। तो जो लोग अप्लाई करने को सोच रहे हैं वो पहले अपना जब भी टाइम मिले, मैं इस वेबसाइट का लिंक भी दे दूंगा, या ये आप यहाँ देख सकते हैं क्या लिंक है, A double P apps dot C P T dot G O V dot in oblique rule thirty eight request oblique request dot form, ऐसे करके ये फॉर्म में आ गया। मैं इसका एग्जैक्ट लिंक जो होम पेज का है वो भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी लिंक पे क्लिक करके जा सकते हैं वेबसाइट पे। और जो जो इसमें डिटेल्स जैसे मैंने बताया क्या फिलअप करना वो फिल करके आपको सिर्फ सबमिट कर देना है। उसके बाद का जो ही प्रोसेस होगा, सर्कल देखेगा, डिवीजन और सर्कल देखेगा, और जो आपका जिस सर्कल के लिए भी जान ट्रांसफ़र अप्लाई करेंगे वहाँ पे आपको क्या वेटिंग होगा वो सारे जारी हो जाएंगे एक दो महीने में। जो लोगों का अभी तक नहीं हुआ, बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, खासकर जो लोग बिहार, यूपी, झारखंड के लिए ट्रांसफ़र अप्लाई किए वहाँ पे उनको ट्रांसफ़र नहीं मिल रहा है। ऐसे भी बिहार में और यूपी झारखंड के लिए जो लोग ट्रांसफ़र अप्लाई कर रहे हैं उनको ट्रांसफ़र मिलना थोड़ा मुश्किल होगा। फिर भी देखते हैं इस लिस्ट के बाद जब नेक्स्ट मंथ से online लिस्ट पब्लिश होना शुरू होगा तो उसमें थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी भी आएगी और सबको पता चलेगा कि कहाँ पे कितनी वेटिंग है, तो उसके अकॉर्डिंग वो अपना अगर चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं डिवीज़न के। अगर इस बार मान लिया कि किसी ने बिहार के लिए अप्लाई किया हुआ है और उसका वेटिंग ज़्यादा आ रहा है तो वो आसपास के स्टेट को भी ट्राई कर सकता है।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। जो लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लें, और जिनके अभी दोस्त अभी ट्रांसफ़र अप्लाई नहीं किए हैं या करने का सोच रहे हैं उनको ये लिंक ज़रूर दें ताकि उनको पता चले कि अब अप्लाई कैसे होगा। खासकर जो लोग अभी ज्वाइन डिपार्टमेंट ज्वाइन करने वाले हैं या कर चुके हैं, अभी लास्ट रिक्रूटमेंट में जो लोग ज्वाइन हुए हैं उनको भी ये लिंक दें ताकि उनको पता चले कि एक साल बाद कैसे अप्लाई करना है। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।